सुप्रभात, मेरा नाम MISHTI LASKAR है। मैं KENDRIYA VIDYALAYA NAGAON कक्षा दूसरी स की छात्रा हूँ। आज मैं सौ दिवसीय पठन अभियान के अंतर्गत एक कहानी प्रस्तुत करूँगी और उसकी समीक्षा भी करूँगी। कहानी का शीर्षक है नेवला और सांप। एक दिन ब्राह्मण जंगल को गुजर जंगल में गुजर रहा था, तभी उसकी नज़र एक छोटा नेवले पे पड़ी। उस नेवले को वो अपने घर को ले गया और घर को जाकर ही अपनी पत्नी से बोला कि इसे अपने बच्चे की तरह पालना, उसे कभी हानि ना पहुंचाना। तो पत्नी ने भी उसे जवाब दिया कि हाँ, मैं वचन देती हूँ कि मैं अपने बच्चे की तरह नेवले को पालूँगी। दिन बीतता गया, ब्राह्मण की पत्नी को डर लगने लगा कि नेवला बड़ा होता जा रहा है, अब हमारे बच्चे को हानि ना पहुँचा दे। एक दिन ब्राह्मण की पत्नी को कुछ काम के लिए बाहर जाना पड़ा। जाते समय ब्राह्मण को बोला कि आप हमारे बच्चे का ध्यान रखना, उसे नेवले के भरोसे मत छोड़ना, जब तक मैं ना आऊँ अब उसका ध्यान रखना। ब्राह्मण अंदर वो बात को हाँ ठीक है वो बोल के ब्राह्मण की पत्नी चली गई। फिर ब्राह्मण अंदर गया और फिर उसने देखा कि नेवला और बच्चा एक साथ खेल रहे हैं अच्छी तरह से, इसलिए ब्राह्मण भी अपने काम को चला गया। थोड़ी देर बाद ही एक सांप आया, घर एक सांप घर में घुस गया। वो देखकर नेवले ने सांप को मार दिया और नेवले के मुंह और शरीर में खून लटपट हो गया। फिर नेवला बाहर चला गया। थोड़ी देर बाद ब्राह्मण की पत्नी आकर बाहर देखी कि नेवले के मुंह और शरीर में खून लग गया। फिर उसने ब्राह्मण की पत्नी ने बिना सोचे ही डंडे से नेवले को मारकर वो झटपट अंदर चली गई। अंदर जाकर ही उसने देखा कि उसका बच्चा सुरक्षित सो रहा है, उसके पास ही एक सांप बना पड़ा है और इसके लिए उसे ये पछतावा मिली कि मैंने ये क्या किया। अभी मैं कहानी की समीक्षा करूँगी। हमें कहा हमें कहानी से ये शिक्षा मिली कि हमें बेजुबान जानवरों को कभी हानि नहीं पहुंचाना चाहिए। हमें हमें अपने गुस्से पे काबू रखना चाहिए। हमें अपने की तरह जानवरों को भी पालना चाहिए। जल्दबाजी में क्या हुआ फैसला हमें बाद में पछतावा मिलता है। धन्यवाद।